अपठित गद्यांश या पद्यांश को कैसे हल करें? इसके लिए हमें दिए गए गद्यांश या पद्यांश को ध्यान से एक या दो बार पढ़ना है और दो बार पढ़ने के बाद भी समझ में नहीं आता तो फिर प्रश्नों को आप अच्छे से पढ़ लीजिए और एक एक प्रश्न को पढ़ते हुए उनके उत्तर उस दिए गए अंश में से ही खोजिए। मिलते जुलते शब्द देखिए और सबसे पहले आसान प्रश्न का उत्तर दीजिए और उत्तर जब मिलता है, आप जब ढूंढ रहे हैं उसमें अंश में उत्तर, अगर कहीं आपको लगता है कि ये इसका इस प्रश्न का ये उत्तर हो सकता है तो उसे अंडरलाइन कर दीजिए, रेखांकित कर दीजिए या ब्रैकेट करके उतने हिस्से में जितना हिस्सा आपको लगता है संभावित उत्तर है तो वहाँ पर प्रश्न की संख्या जिसके लिए आपने वह उत्तर सोचा है वो वहाँ पर लिख सकते हैं। प्रश्न पत्र पर संख्या या टिक मार्क लगाने के अलावा कुछ भी लिखना बोर्ड परीक्षा में मना होता है। अपनी भाषा में उत्तर देने का प्रयास होना चाहिए और उत्तर को बहुत अधिक विस्तार न देकर शब्द सीमा का ध्यान रखते हुए संक्षेप में लिखना चाहिए। पूछे गए अंश में जिस विषय को केंद्र में रखा गया है उसी के आधार पर आपको शीर्षक लिखना है। शीर्षक छोटा होना चाहिए और शीर्षक का हिंट अक्सर हमारी जो शुरू की पंक्तियाँ होती हैं, अनुच्छेद या जो भी अंश आपको दिया गया है उसकी शुरू की एक दो पंक्तियों में मिल जाता है या फिर आखिरी की पंक्तियों में हमें आइडिया हो जाता है कि इस अंश का शीर्षक क्या होगा।
अपठित पद्यांश या कहें काव्यांश, किसी ऐसी कविता का अंश जो हमने पहले नहीं पढ़ी है, उसको पढ़कर समझना इतना सरल नहीं होता और फिर उसके, उसमें दिए गए प्रश्नों के उत्तर को लिखना यह उतना आसान नहीं है जितना अपठित गद्यांश के प्रश्नों को हल करना है। तो हम क्या करेंगे, हम एक बार पढ़ेंगे और फिर नहीं समझ में आया तो उसके प्रश्नों को पढ़ेंगे, फिर उसके बाद एक बार और काव्यांश को पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। इसमें क्या होता है, क्यों समझ में नहीं आता है, क्योंकि हमारा शब्द भंडार बहुत सीमित होता है। आज हिंदी विषय के जो छात्र हैं वे सिर्फ अपने विषय की पुस्तकें ही पढ़ते हैं, उसके अतिरिक्त हिंदी का अध्ययन करते नहीं हैं, जिससे उनका जो शब्द भंडार है वो बहुत ही सीमित रहता है, जिसके कारण वे कहीं कुछ अनसीन अपठित उन्हें दे दिया जाए तो उन्हें समझने में कठिनाई हो सकती है। तो इसलिए अच्छा है कि जब आप अपने किसी भी विषय, चाहे वो अंग्रेज़ी हो, संस्कृत हो, जो भी विषय आप पढ़ते हैं, ख़ासकर भाषाएं, तो उनका अतिरिक्त अध्ययन भी कभी-कभी किया करिए, जिससे आपका शब्द भंडार और जो समझने की क्षमता है वो अच्छे से विकसित हो सके। तो आइए पहला हम पद्यांश यहाँ पढ़ते हैं। मैं तो सांसों का पंथी हूँ, साथ आयु के चलता। मेरे साथ सभी चलते हैं, बादल भी तूफान भी, कलियाँ देखी बहुत, फूल भी, लतिकाएं भी, तरु भी। अभी तक जितने जितने पंक्तियाँ हमने पढ़ी हैं उन सब सभी शब्दों के लगभग आपको अर्थ पता ही होंगे। कक्षा दस, ग्यारह, बारह में आपका स्तर इतना तो ऊंचा हो ही गया होगा हिंदी ज्ञान का। तो आइए आगे पढ़ते हैं। उपवन भी वन भी कानन भी, घनी घटाई घाटियाँ घनी घाटियाँ मरु भी, मरु मीन्स रेगिस्तान, टीले भी, गिरी श्रृंग तुंग भी, नदियाँ भी, निर्झर भी, निर्झर झरने, कल्लोलिनियाँ कुल्याएं भी, देखिए सरिसागर भी, इनके भीतर इनकी सी ही प्रतिमाएं मुस्काती, हर प्रतिमा की धड़कन में अनगिनत कलाएं गाती, अनदेखी इन आत्माओं से परिचय जन्म जन्म का, मेरे साथ सभी चलते हैं, जाने भी अनजाने भी, सूर्योदय के भीतर मेरे मन का सूर्योदय है। सूर्योदय के भीतर मेरे मन का सूर्योदय है। देखिए यहाँ कविता ही है, बहुत बढ़िया। तो मन का सूर्योदय है। करण किरणों की लय के भीतर मेरा आश्वस्त हृदय है। मैं ना सोचता कभी कौन आराध्य, किसे आराधूं, किसे छोड़ दूं और किसे अपने जीवन में बांधूं। दृग की खिड़की खुली हुई, तो दृग की खिड़की, दृग आंखें, प्रिय मेरा झांकेगा ही, मानस पट तैयार चित्र अपना वह आंकेगा ही। अपनों को मैं देख रहा हूँ अपने लघु दर्पण में, मेरे साथ सभी चलते हैं, प्रतिबिंबन प्रतिमान भी। दूरवा की छाती पर जितने चरण चिन्ह अंकित हैं, उतने ही आंसू मेरे सादर उसको अर्पित हैं। जितनी बार गगन को छूते उन्नत शिखर अचल के, उतनी बार हृदय मेरा पथ में एकाकीपन मिलता। वही गीत है हिय का हिय हृदय का पथ में सोनापन मिलता है। वही पत्र है प्रिय का, दोनों को पढ़ता हूँ मैं, दोनों को हृदय लगाता, दोनों का सौरभ कण लेकर फिर आगे बढ़ जाता। मेरा रक्त त्वचा यह मेरी और अस्थियां बोले, मेरे साथ सभी चलते हैं, आदि और अवसान भी। आदि का अर्थ होता है शुरुआत। अब पढ़ते हैं प्रश्न। निम्नलिखित में से निर्देशानुसार विकल्पों का चयन कीजिए। पहला है, सांसों का मुसाफिर किसे कहा गया है? विकल्प हैं कवि, मनुष्य, प्रकृति, जीवन। और चारों ही हमें ऐसा लगता है कि शायद सही हो। प्रकृति ना तो बाकी तीन तो लग ही रहे हैं कि सभी सही हैं। तो हमें देखना है कि क्या सबसे अधिक सटीक उत्तर हो सकता है जो हमने काव्यांश में जो कुछ पढ़ा है। तो पहली दो पंक्तियों में ही जो हमने पढ़ा है, मैं सांसों का पंथी हूँ साथ आयु के चलता, तो उसके अनुसार हम देखते हैं कि यह जीवन के लिए कहा गया होगा। तो हम यहाँ कहेंगे कि सांसों का मुसाफिर कौन है? जीवन। ये जो हमारा जीवन है यह सांसों का मुसाफिर है। प्रश्न संख्या दो, देखे सरी सागर भी, पंक्ति में सरी सागर का क्या अर्थ है? तो सरी का अर्थ है सरिता अर्थात नदी, सागर का अर्थ है समुद्र। सागर के पर्यायवाची शब्दों में उदधि, पयोधि, नीरनिधि ये सब नाम हैं। तो अगर वे आपको याद हैं तो आप उत्तर आसानी से ढूंढ सकते हैं। तो यहाँ चार विकल्प दिए हैं। समस्त सागर, तो सरी का अर्थ सरिता होता है, सरिता अर्थात नदी, तो ये भी उत्तर नहीं है। दूसरा विकल्प है सरिता गागर, गागर कहते हैं घड़े को, कुंभ, तो घट भी उसका एक शब्द है पर्यायवाची, तो ये भी अर्थ नहीं है। तीसरा अर्थ है नदी नीर निधि, नदी सरिता को ही कहते हैं और नीर निधि सागर का पर्यायवाची शब्द है, तो ये उत्तर सही हो सकता है। चौथा भी पढ़ लेते हैं, क्या पता चौथा कुछ और हो। तो सुर सागर, सुर जो है वो देव को कहते हैं, सागर समुद्र। सरिता का अर्थ नदी है और सागर का अर्थ नीर निधि है। तो हमारा प्रश्न संख्या दो का उत्तर होगा विकल्प तीन। तीसरा प्रश्न है मन का सूर्योदय। सूर्योदय का जो अर्थ होता है सूर्य का उगना, सूर्य रोशनी का प्रतीक है, सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक है, तो सूर्य का उगना तो कुछ पॉजिटिव ही होगा। तो अब जो अर्थ यहाँ दिए गए हैं उसमें कौन सा सही हो सकता है, इसके आधार पर आप देखिए। मन का मन के सूरज का उगना, तो खिन्नता नहीं होगा इसका उत्तर। दूसरा प्रसन्नता, तीसरा आसन्नता, चौथा भिन्नता। तो जो सही उत्तर है वह है प्रसन्नता। मन जब प्रसन्न होता है तो हम कहेंगे मन का सूरज खिल गया। चौथा प्रश्न है अपनों को मैं देख रहा हूँ अपने लघु दर्पण में। तो लघु दर्पण किसे कहा गया है? व्यक्ति, कवि जो है अपने लघु दर्पण, उसका लघु दर्पण क्या है? उसका अपना जीवन, उसमें वे सब चीजें देख रहा है। तो यहाँ जो चार विकल्प हैं, हृदय, आंखें, मस्तिष्क, ये तीनों उत्तर सही नहीं है। हमें जो सबसे सटीक काव्यांश के अनुसार उत्तर देना है वो चौथा विकल्प होगा जीवन। पांचवा प्रश्न है, जीवन में एकांत को कवि किस रूप में देखता है? एकांत को किस रूप में देखता है कवि?
हृदय का रूप नहीं, आँखों के सपने नहीं, लघुता के रूप में नहीं, चौथा महानता के रूप में। तो चौथा विकल्प महानता के रूप में सही उत्तर होगा। तो इस तरह से हमने देखा, अगर बहुविकल्पी प्रश्नों के साथ अपठित पद्यांश आपको परीक्षा में आता है तो किस तरह से उसके उत्तर आपको ढूंढने हैं और उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं।
अब हम एक अपठित काव्यांश यहाँ पढ़ेंगे। ये जो काव्यांश है ये रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, उनकी बहुत ही प्रसिद्ध जो काव्य रचना है कुरुक्षेत्र, उससे लिया गया अंश है। सहता प्रहार कोई विवश कर दे जीव, कर दे मीन्स कायर, जिसकी नसों में नहीं पौरुष की धार है, करुणा क्षमा है वीर जाति के कलंक घोर, क्षमा अक्षमता क्षमा की शूरवीरों का श्रृंगार है। प्रतिशोध से हैं होती शौर्य की शिखाएं दीप्त, प्रतिशोधहीनता नरों में महापाप है। छोड़ प्रीति बैर पीते मूक अपमान वही, जिनमें नशेष शूरता का वहनी ताप है। जेता, जेता मीन्स जो विजयी, जो जीतता है, जीतने वाला, के विभूषण सहिष्णुता क्षमा है, किंतु हारी हुई जाति की सहिष्णुता अभिशाप है। तो आप समझ ही गए होंगे, बहुत ही आसान है ये समझने में। सेना साजहीन है परस्व हरने की वृत्ति, लोभ की लड़ाई क्षात्र धर्म के विरुद्ध है, यानी क्षत्रिय धर्म के विरुद्ध है। चोट खा परंतु जब सिंह उठता है जाग, उठता कराल प्रतिशोध हो प्रबुद्ध है। पुण्य खिलता है चंद्रहास की विभा में तब, पौरुष की जागृति कहाती धर्म युद्ध है।
अब हम इस काव्यांश के प्रश्न कौन-कौन से हैं वे देखते हैं। इनके उत्तर हमें 20 से 30 शब्दों में लिखने हैं। यहाँ ये निर्देश दिया गया है, तो प्रश्न में क्या निर्देश है उसको भी देखिए, शब्द सीमा का ध्यान रखिए। आपको अपने उत्तर के साथ शब्दों की संख्या लिखने की आवश्यकता नहीं है। मैंने यहाँ जो लिखा है ना ब्रैकेट में शब्दों की संख्या, वो सिर्फ आपके लिए, आपको एक अंदाज़ा देने के लिए लिखी है। पहला प्रश्न इस प्रकार है,
क्षमा कब कलंक और कब श्रृंगार हो जाती है? तो शुरुआती पंक्तियों में ही आपको उत्तर मिल गया होगा कि जो कायर व्यक्ति होते हैं वे, उनके लिए क्षमा कलंक है, और जो क्षमा करने योग्य वीर पुरुष होता है, यानी जो शक्तिशाली होता है, क्षमा उसी को शोभित करती है, उसी की शोभा होती है, क्योंकि वीर पुरुष ही क्षमा करने योग्य व्यक्ति है, वही किसी को क्षमा दान दे सकता है, इसीलिए यह उसका श्रृंगार होती है। तो शक्तिशाली की शोभा क्षमा है और कायर व्यक्ति के लिए यह कलंक है।
किसी से बदला लेना प्रतिशोध है। ये उत्तर है दूसरे प्रश्न का जिसमें है प्रतिशोध किसे कहते हैं, रिवेंज। तो किसी से बदला लेना प्रतिशोध है। यह कब आवश्यक होता है? तो यह ऐसी परिस्थितियों में आवश्यक होता है जहां हम देखते हैं कि अन्याय हो रहा है, अधर्म हो रहा है। तो अन्याय को रोकने या किसी दुष्ट को, अधर्मी को सजा देने के लिए प्रतिशोध आवश्यक होता है। ये जो ब्रैकेट्स में है ये शब्दों की संख्या है। कैसा, ओके, थर्ड, सहिष्णुता को विभूषण और अभिशाप दोनों क्यों माना है? तो अब किन परिस्थितियों में, जब एक व्यक्ति जो साहसी है, वीर है, वो विजयी है, तो जो विजयी पुरुष है यानी जेता है, उसके लिए सहिष्णुता विभूषण है। और जो हारा हुआ व्यक्ति है, जो लड़ने से पहले ही हार मान लेता है, संघर्ष नहीं करता, उसके लिए यह अभिशाप बन जाती है। और कैसा धर्म, कैसा युद्ध धर्म के विरुद्ध माना गया है? तो आपने उन पंक्तियों में पढ़ा है, लास्ट की जो पंक्तियां हैं उसमें है, जो युद्ध किसी लोभ के लिए या किसी लालच के लिए किया जाए वह धर्म के विरुद्ध है। अब जो अंतिम प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए। तो अब जो आपने पूरा पद्यांश पढ़ लिया तो आपको समझ में आ गया कि यहाँ वीर पुरुषों के पौरुष की सराहना कर प्रशंसा की जा रही है, उसी के बारे में बात की जा रही है। और एक क्षत्रिय का धर्म क्या है और क्षात्र धर्म जो है वो धर्म युद्ध लड़ना है। तो यहाँ पौरुष की जागृति कहाती धर्म युद्ध है। इसका भाव कुछ इस प्रकार होगा कि शक्तिशाली वीर पुरुष अन्याय के सामने चुप नहीं बैठता और धर्म के लिए लड़ता है, अधर्म को दूर करने के लिए धर्म के लिए लड़ता है। तो यह धर्म युद्ध उसके पौरुष का परिचायक है।
तो इस तरह से हमने दो उदाहरणों के साथ यह समझा कि अपठित काव्यांश को हम किस तरह से हल कर सकते हैं और अपठित गद्यांश के पाठ भी मैंने अपने चैनल पर पोस्ट किए हुए हैं। आप उनके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पा सकते हैं या फिर पिन कमेंट में देख सकते हैं। धन्यवाद।